बहुत से लोग बिल्लियों को पाल कर रखते हैं और उन्हें पता नहीं होता है कि बहुत बार आपकी बिल्ली जो है आपके पैरों पर आकर के रगर मारती है या अपने सरीर को रब करती है या बहुत बार अपने सर से आपके पैरों पर टकर मारती है या आप बैठे होते हैं तो आपके सरीड में आकर किया अपने सरीड को रगरती हैं, तो बहुत बार हमें उनका ये वहार अशमानने प्रतीत होता है या लगता है कि ऐसा क्यों कर रही है बिली है, तो आज हम समझेंगे कि ऐसा क्यों करती है बिली है, बिली या मेल हो या फीमेल उसके बिहैवियर में है कि अपने मालिक को या जो भी उसका और होता है, केर टकर होता है, उससे अपना प्रेम पर दरसित करती हैं, उसके लिए बहुत बार जो है, उसके सरीड में जाकर के उसके पैरों में जाकर के अपने सरीड को रगरती है या रब करती है, अगर उसका कारण देखा जाए, तो कारण है बिहवियर के साथ साथ जो है, उसके हेड्स पर, सर पर या फिर सरीड में जो है, बहुत सारे सेंट ग्लैंट्स होते हैं, जहां से क तो दूसरी बिल्लियां अपने आपको थोड़ा महफूज महसूस करती हैं, और महसूस करती हैं, कि उनके इर्दगीर्द कौन-कौन व्यकती हैं, या आपके सरीर पर एक पाचान के रूप में उस गंद को लगाती हैं, ताकि वो सुकून से या महसूस कर सके कि आपके इर्दगिर्द कौन है। साथ ही इसका दूसरा कारण होता है कि जब आपके सरीड में भी वो गंध जाता है तो दूसरी बिल्लियां भी या दूसरे जानवर भी उसको महसूस कर सकते हैं और जान सकते हैं कि आपके घर में कोई पशू है या कोई बिल्ली दूसरी बिल्ली भी रह रही हैं। पेरों के बीच में जाकरके या आपके पैरों पर जाकरके अपने सड से टककर मानती हैं। जो सेंटिकलेंड होता है उससे जो निकलने वाला फेरों मोंस होता है केमिकल्स होता है वह आपके बॉड़ी पर अपलाई करती हैं। अपने आपको आपके साथ काफी सहज मासूस करती हैं। और एक अपना एरिया भी डिफाइन करती हैं उससे अपना छेत्र भी परिभासित करती हैं। कि उसके घर में इर्द गिर्द भी और लोग हैं या फिर आप उसके मित्र हैं इस रूप में वो प्रदर्सित करती हैं। या यूं कहें कि वो आपकर अपना एक दावा भी प्रसूत करती हैं। कि ये मेरे करीबी हैं, मेरे मालिक हैं, या फिर मेरे साथ रहते हैं और मेरा ध्यान रहते हैं, तो उमीद है, ये का सारे कारण आपको समझ में होंगे और यही मुख्यता कारण है बिलनियों के आशा वेभार करने का, ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल पेर्स प्लैटफॉर्म पर बने रहिए और यदि वीडियो पशन्द आया हो तो इसे लाइक कीजिए, सेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, धन्यवाद